अगले लोकसभा के चुनाव को ध्यान में रखते हुए सत्ता में बैठी हुई Congress पार्टी ने कल अपना Manifesto घोषित किया। ये Manifesto पढ़कर के साफ नजर आ रहा है कि Congress पार्टी के लिए उनके Manifesto में राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे का कोई महत्व नहीं है। Congress पार्टी ने आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के लिए, नक्सलवाद से देश को बचाने के लिए, इंसर्जेंसी से देश को मुक्त कराने के लिए क्या करना चाहिए, उनकी क्या योजना होगी, इस पर पूरी तरह मौन धारण किया है। पाकिस्तान में जिस प्रकार से तालिबान का तूफान चल रहा है, नेपाल पहले ही माओवादियों ने कब्जे कर लिया है, बांग्लादेश आतंकवादियों का अड्डा बन गया है, भारत चारों तरफ से घिर रहा है। उस समय हिंदुस्तान की सुरक्षा, सामान्य मानव की सुरक्षा के लिए क्या होना चाहिए, इस पर Congress पार्टी का मौन देश के सभी नागरिकों के लिए अनेक प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देता है। Congress की वोट बैंक की राजनीति का यह परिणाम है कि Congress आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के विषय पर सुचारू योजना को लेकर के जनता के सामने नहीं आई है। गुजरात का 1600 किलोमीटर का समुद्र किनारा है, पश्चिम भारत पूरी तरह समुद्र किनारे से जुड़ा हुआ है। कराची तक अगर तालिबान पहुंच जाए और कोस्टल सिक्योरिटी के लिए एक शब्द भी Congress के Manifesto में नहीं होगा, तो इससे साफ-साफ आता है कि Congress पार्टी के लिए देश की आंतरिक सुरक्षा, सामान्य मानवी की सुरक्षा, उसका कोई महत्व नहीं है। उसके लिए अगर कोई महत्व है तो सिर्फ वोट बैंक की राजनीति का है। और इसलिए मैं देश के युवा धन को विशेष रूप से आग्रह करके कहता हूं कि Congress के इस Manifesto को देखिए, जो Manifesto आतंकवादियों को, नक्सलवादियों को, माओवादियों को, देश की विघटनकारी शक्तियों के सामने मौन का Manifesto है, चुपकीदी का Manifesto है, जो देश के नौजवानों के भविष्य के लिए नए संकट पैदा करने वाला Manifesto है। देश आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस के साथ अगर लड़ाई करने के लिए तैयार नहीं है, सॉफ्ट स्टेट की हमारी छवि बदलने को हम तैयार नहीं है, तो आतंकवाद हमें अनेक संकटों में घेरता जाएगा। कभी आतंकवाद कश्मीर तक सीमित था, आज हिंदुस्तान के सभी राज्यों में आतंकवाद अपनी जड़ें जमा रहा है। निर्दोष नागरिक की जिंदगी खतरे से खाली नहीं है। Congress पार्टी का ये मौन इस चुनाव के अंदर एक बहुत बड़ा मुद्दा बन जाएगा।